हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय से आप सभी परिचित हैं, जहां वेतन के साथ में आवास की सुविधा भी जो है मिलती है। तो अभी तक जितने भी vacancy जारी हुई है, सिक्स से एट तक सरकारी शिक्षक बनने का जो है वो मौका मिला है बीएड धारियों को। अभी जो है BTC वालों को भी जो है इसमें मौका दिया जाएगा। और सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पर जो है कोई परीक्षा या इंटरव्यू नहीं लिया जाएगा, ना ही कोई एप्लीकेशन फ़ीस लगती है आप लोगों की अप्लाई करते समय। ऑफलाइन मोड में ही आप लोगों को अप्लाई करना होता है। बहुत सारे वीडियो चैनल के माध्यम से आप लोगों को भी बताए गए हैं जिस भी राज्य के जिस भी जिले से vacancy जारी होती है। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे होते हैं कि जब मेरिट लिस्ट जारी होती है, जब उनको पता लगता है कि इस राज्य में इस जिले से जो है vacancy आई थी और यहाँ पर जो है सभी फॉर्म भर सकते थे जिन्होंने बीएड किया है या BTC किया है। तो यहाँ पर हम बात करेंगे इस वीडियो में 442 स्कूलों में तीन हज़ार चौरानवे शिक्षकों की अब भर्ती होगी। और ये जो स्कूल हैं सिक्स से एट तक के टीचर की ही भर्ती नहीं होगी, बल्कि सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक, इंटरमीडिएट तक के शिक्षकों की भर्ती यहाँ पर अब की जाएगी। तो ये मौका आप बिल्कुल भी ना छोड़ें, क्योंकि परीक्षा या इंटरव्यू नहीं है, ना ही कोई फीस है। तो ऐसे में यहाँ पर पूर्णकालिक शिक्षक या शिक्षिका को बाईस हज़ार सैलरी दी जाती है। अभी जो है कुछ राज्यों में तो केवल शिक्षिकाओं की ही भर्ती की जा रही है, बट इससे पहले शिक्षक और शिक्षिका दोनों की भर्ती हो रही थी। ये अलग-अलग राज्यों पर डिपेंड है कि वो केवल जो है यहाँ पर लेडी टीचर्स की ही भर्ती करेंगे या फिर लेडी एंड जेंट्स टीचर्स दोनों की। ठीक है, अभी हम इस पर जो है वो बात कर लेते हैं। vacancy जो है मैं आप लोगों को थोड़ी देर में दिखाऊंगी। सबसे पहले मैं आप लोगों को ये news दिखा देती हूँ, जहां पर उत्तर प्रदेश में मौजूद 442 कस्तूरबा विद्यालय में करीब 3000 से ज़्यादा शिक्षकों की अभी भर्ती होगी। ठीक है, और ये प्रस्ताव जो है वो बिल्कुल भेज दिया गया है। यहाँ पर देखें आप, कस्तूरबा गांधी विद्यालयों को इंटरमीडिएट तक जो है वो अब किया जाएगा। अभी सिक्स से, सिक्स से लेकर एट्थ तक के ही टीचर्स जो है यहाँ पर भर्ती हो रहे थे अधिकतर। ठीक है, बहुत ही जो है वो कम स्कूलों में जो है पीजीटी के टीचर्स लिए जा रहे थे, बट अब सभी को जो है वो इंटरमीडिएट कर दिया जाएगा। और यहाँ लिखा है कि यहाँ तीन हजार शिक्षकों की जो है वो भर्ती होगी। तो ये news जो है ये आप लोगों ने भी जो है वो देखी होगी। 442 कस्तूरबा विद्यालय में होगी तीन हजार चौरानवे शिक्षकों की भर्ती। अप्रैल 2024 से जो है शुरू हो रहे नए शैक्षिक सत्र से, यानी अभी जो है 2024 आ गया है जनवरी, और अप्रैल से जो है सेशन स्टार्ट हो जाएगा, जहां कक्षा 9 विज्ञान वर्ग में भी दाखिले स्टार्ट हो जाएंगे। शैक्षिक रूप से पिछड़े ब्लॉक के गरीब परिवारों की लड़कियों को विज्ञान की पढ़ाई करने कराने को प्राथमिकता दी जाएगी। उसके बाद कॉमर्स और आर्ट्स, ये दोनों सेक्शन भी खोला जाएगा। ऐसे में आप लोग बिल्कुल जो है वो वीडियो देखते रहें। अगर आप लोग उत्तर प्रदेश के निवासी हैं या फिर आप लोग झारखंड के निवासी हैं, छत्तीसगढ़ के हैं, बिहार के हैं, क्योंकि जैसे ही vacancy जारी होती है बिल्कुल आप लोगों को बताया जाता है वीडियो के माध्यम से। ठीक है, अभी इन पर जो है वो बिल्कुल नज़र रखना है। इस वीडियो में एक और vacancy की बात करने वाले हैं, तो चलिए देख लेते हैं vacancy में जो कौन कौन से सब्जेक्ट की जारी हुई है। ये vacancy है कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी अंबेडकर नगर से vacancy आई है। यदि आप आवेदन करना चाहते हैं तो करिएगा। अभी क्लास से सिक्स क्लास सिक्स से एट्थ तक की जो है vacancy आ रही है। last date जो है वो 6 जनवरी 2024 है। ऑफलाइन मोड में आप लोगों को अप्लाई करना होगा। गणित, विज्ञान, अंग्रेजी, हिंदी, कला, क्राफ्ट एवं संगीत, गृह शिल्प, शारीरिक शिक्षा, कंप्यूटर, उर्दू, लेखाकार, इसके अलावा जो है सहायक रसोईया, चपरासी, चौकीदार, सफाई कर्मी, इन सब की vacancy है, जिसके लिए एट्थ पास चाहिए। लेखाकार के लिए ग्रेजुएशन के साथ में ग्रेजुएशन आपने कॉमर्स में किया हो और आपके पास कंप्यूटर का डिग्री डिप्लोमा होना चाहिए। अंशकालिक शिक्षिका की यानी हाफ टाइम जो टीचर्स रखी जाएंगी, जिसमें vacancy कला, क्राफ्ट और संगीत, गृह शिल्प की है, जिसमें स्नातक के साथ में जो है उच्च प्राथमिक स्तर की टेट चाहिए। फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए जो है बीपीएड चाहिए, टेट भी चाहिए। इसके अलावा जो है कंप्यूटर टीचर्स के लिए जो है स्नातक के साथ में जो है आपने बीएड किया है या एलटी की डिग्री आपके पास है, आपने बीसीए, सीए, बीएससी कंप्यूटर साइंस से किया है, या फिर आपके पास जो है ओ लेवल और ए लेवल का डिप्लोमा है, तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। पूर्णकालिक शिक्षिका की अगर बात करें तो गणित, विज्ञान, अंग्रेजी, हिंदी, इनके लिए जो है ग्रेजुएशन के साथ में बीएड होना चाहिए और आपका टेट उच्च प्राथमिक स्तर का जो है वो क्लियर होना चाहिए। ठीक है, तो ये vacancy जो है अंबेडकर नगर उत्तर प्रदेश की vacancy है। कैसे जो है आवेदन करना है आप लोगों को, तो आवेदन पत्र जो है रजिस्टर्ड डाक द्वारा जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी कार्यालय अंबेडकर नगर उत्तर प्रदेश के लिए 6 जनवरी 2024 तक जो है शाम 5 बजे तक आप लोगों को भेजना होगा। यहाँ लिखा है लिफाफे के ऊपर मोटे अक्षरों में कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय, ये नाम जो है वो जरूर लिखेंगे आप। और आपको बता दूं कि पहले जो है यहाँ पर संविदा के आधार पर ही भर्ती होती है, उसके बाद जो है आप आगे भी जो है इसमें कार्यरत रहते हैं। ठीक है, चयन जो है यहाँ पर सीधे मेरिट के आधार पर होगा। हाई स्कूल, इंटरमीडिएट, स्नातक, बीएड अंकों के प्रतिशत को जोड़कर जो है लाभांक निकाला जाएगा। लाभांक दशमलव के दो अंकों तक शुद्ध परिकलित किया जाएगा। लेखाकार पद के लिए अभ्यर्थी को हाई स्कूल, इंटरमीडिएट और स्नातक के अंकों के प्रतिशत को जोड़कर जो है निकाला जाएगा। तो नीचे जो है आप लोगों को मिल जाएगा ये फॉर्म और इसे ही जो है आप लोगों को भरना है और बिल्कुल सिंपल तरीके से जो है अपने जितने भी डॉक्यूमेंट हैं उनकी फोटोकॉपी लगा के आवेदन पत्र अच्छे से भर के और दिए गए एड्रेस पर जो है आप लोगों को भेज देना है। और अगर मेन वेबसाइट पर आप जाना चाहते हैं तो मेन वेबसाइट का लिंक भी आप लोगों को जो है शेयर कर दिया जाएगा, ताकि आप लोग मेन वेबसाइट पर पहुंचकर जो है और भी अच्छे तरीके से पढ़ सकें। तो ये जो है इसकी वेबसाइट का लिंक है। तो इसी तरीके से और भी vacancy जैसे ही आ रही है, बिल्कुल आप आवेदन करें, क्योंकि ये जो मौका है और यहाँ पर जो है सैलरी भी जो है वो बाईस हज़ार पर मंथ आप लोगों को दी जा रही है। अभी कुछ भी नहीं से तो अच्छा बाईस हज़ार सैलरी काफ़ी होती है। ऐसे में आप लोग जो है job के साथ में जो है अगर गवर्नमेंट job की तैयारी कर रहे हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जहां कस्तूरबा विद्यालय की अगर vacancy आ रही है किसी भी राज्य की, किसी भी जिले की, तो बिल्कुल आप लोगों तक पहुंचाई जाएगी। Thank you.